नमस्कार चात्रो आज हम हम इस दर्ती की संदती है यह कक्षा दस्वी का पध्यपाट यहाँ पर सीखने जारी है यह पध्यपाट एक कववाली के रूप में यहाँ पर रखा गया है इसका मुख्य उद्देश यह है कि कववाली इस विधा को चात्रों के सामने रखा जाए है उमाकांत मालवीयजी जो अपने काल के प्रसित्त कवी माने जाते हैं इस कवी को नवभारत का नवकवी के रूप में भी हम हमने पुजागर कि रहा है उसी प्रकार यहाँ पर किसी विषय को रोचक धंग से छात्रों के सामने रखना यह भी इसका मूल उद्देश्य मान अगर हम किसी भी विषय वस्तु को अत्यांत रोचक धंग से छात्रों के सामने रखेंगे तो जाहिर है कि विया बार छात्रों को जल्दी समझ में आए उसी प्रकार इस पध्य कवीता में महापुरुषों को महापुरुषों की नाम लिए गये है जिसमें स्त्री भी है और पुरुष भी है और इस महापुरुषों के नामों की जानकारी भी चात्रों को होनी अवशक है इस अधि देश्य से यहां नामों की यहार् אני यिद्म उसी प्रकार यहां बता सबसे मेðना बात यह बताई गयी है हों है कि अपस। में जगडा करने से कंपी फाइदा नहीं ुसी प्रकार हम अगर जगड़े की पचाय आपस में मिल जूल कर रहते हैं तो हम अच्छी डंग से अपना जीवन व्यदी कर सकते हैं और एक मेहतोपूर्ण बात यह है कि इस समाज में स्त्री और पुरुष दोनों को भी समानरुप से रखना चाहिए यह समानरुप से स्थान देना चाहिए यह भी अत्यमतम मेहतोपूर्ण उद्धिश्य इस पद्यमाट का है और यह आज हम देखेंगे कि किस प्रकार से स्त्री और पुरुष इस रख के पहिए दो पहिए हैं दोनों का भी समान महत्व हैं अगर रख का एक पहिया निगल उसी प्रकार इस समाज में स्त्री और पुरुष दोनों का भी होना कितना आवश्यक है यह इस पद्यकविता में या पद्यपाट में बताया दया हैं अब हम इस पद्यके कवी उमाकांत मालविये जी इनका थोड़ा सा जीवन परिचे देखेंगे तो कवी का नाम है उमाका में इलाहबाद उत्तर प्रदिश में कुई है भावों की त्यूरता और जल सरोकारों को रेखांकित करने वाले इस कवी को हम उनका अक्रविनी स्थान लेखने वाले हिंदी साहित्य में आप नवगीत के भगिरत के नाम से भी चाहिते हैं आपकी प्रमुक्रुतिया है मेंदी और महावल रक्तपत सुभह का रक्तपलाश यह उनका कविता सम्रह प्रसिद्ध हो चुके हैं प्रस्तुत पद्य में यह प्रस्तुत कव्वाली में अगर देखा जाएं तो दो दलों की नोबज़ोग दिखाई गी है इसमें एक दल लड़कियों का है और एक दल लड़कों का है और यह दोनों दल अपनी अपनी सृष्टता सिद्द करने पर लगे होए हैं और यह स्रेष्टततं सिद्ध करने के लिए वे अनेक पौरानिक महापुरूशों का उदाहरन एक दूसरे को दे रहे हैं। उसी प्रकार यह जगडवा एक दूसरे को स्रेष्टत्व सिद्ध करने के लिए यहा दिया गया है और जब दोनों भी दल अपने-अपनी महत्व सामने रखते हैं और बाद में उन्हें लगता है कि हम दोनों भी एक समान हैं उस प्रकार जिस प्रकार रद के दो पहिये होते हैं अगर एक भी नहीं रहा तो दुसरे का महत्व नहीं रहता उसी प्रकार इस समाट में स्प्री और पुरुष दोनों का भी समान महत्व है और यह समहत्व दोनों भी दलों को समझ में आता है और यह दोनों दल आपस का जगडा छोड़ देते हैं और पृतिये चरण में दोनों में फिर समेट हो जाती है दोनों एक हो जाते हैं और इस भारत माता की प्रगती उन्नती करने के लिए आगे बढ़ने का संकल्प करते हैं अगली तासिका में हम यहां लड़कों का दल क्या कहता है यह सीखेंगे दन्यवाद